तीसरी कक्षा के प्यारे विद्यार्थियों, हमने जो कहानी पढ़ी थी बहादुर बित्तो, उसमें अभ्यास कार्य है कि कहानी में से ऐसे ही जा पर लगे नुक्ता वाले शब्द ढूंढो। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि नुक्ता क्या होती है, ठीक है। हिंदी में अंग्रेजी तथा उर्दू भाषा के शब्द निरंतर प्रवेश कर रहे हैं, मतलब निरंतर मतलब बार बार आ रहे हैं, किंतु उनका शुद्ध उच्चारण करने के लिए हिंदी में लिपि चिन्ह नहीं है, इसलिए उनको शुद्ध रूप में लिखने के लिए हिंदी के व्यंजनों के नीचे एक बिंदु लगाया जाता है, ठीक है। जो उर्दू वाले शब्द होते हैं उनमें क्या होता है कि उनको हिंदी में लिखने का कोई तरीका नहीं है, तो इसलिए उनके नीचे क्या कर दिया जाता है, नुक्ता, वो बिंदु लगा दिया जाता है, ठीक है। और इससे यह, यही जो बिंदु है और इसको हम नुक्ता कहते हैं, ठीक है। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं कि जब हम, जो हमारी वर्णमाला है उसमें हम क ख ग ज प इस ढंग से लिखते हैं, लेकिन अगर हमें नुक्ता प्रयोग करना है तो हम उसके नीचे एक बिंदु लगाते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि का के नीचे बिंदु है, खा के नीचे बिंदु है, गा के नीचे बिंदु है, जा के नीचे बिंदु है, पा के नीचे बिंदु है, ठीक है। तो ये इससे हमें जो बिंदु लगा है उसको ही हम नुक्ता कहते हैं। उच्चारण भले सेम मतलब वही रहता है, कोई बहुत ही कम बदलाव आते हैं, ठीक है। अब जब भी जा और फा पे नुक्ता लगती है, ठीक है, तो उसमें थोड़ा सा उसका उच्चारण थोड़ा सा बदल जाता है, ठीक है। जा तथा फा में जब नुक्ता लगता है तो उर्दू और अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में शब्द बनते हैं, ठीक है। जब जा में उर्दू के शब्द बनते हैं, जैसे जा में अगर नुक्ता लगती है, नुक्ता का मतलब वो बिंदु, तो हम इसको पढ़ेंगे कर्ज, ठीक है, कर्ज, थोड़ा सा, और ताज़ा, जिंदगी, जिल्लत, तो थोड़ा सा इनमें उच्चारण में थोड़ा सा बदलाव आता है, ऐसा कुछ नहीं। और थोड़ा इनका जो होता है कि अर्थ बदल जाता है। जैसे हिंदी में ज़रा जो होता, जरा जो होता है ज़रा, तो हम उसको बोलते हैं थोड़ा, जरा, ठीक है। लेकिन अब उर्दू में अगर नुक्ता लग गई तो उसको बोलेंगे ज़रा, ज़रा, तो उसमें उसका अर्थ हो जाएगा बुढ़ापा, ठीक है। तो नुक्ता लगने पर कई कुछ शब्द हैं जब नुक्ता उन पे लग जाती है तो वो थोड़े से उनका अर्थ बदल जाता है। अब जिन जिन पे नुक्ता लगती है वो अंग्रेजी के शब्द हैं rose, is, zero, prize, news, ये आपके जिन पे जा पे नुक्ता लगी है। फा जो उर्दू के शब्द हैं वो है फरियाद, फतवा, फन, काफिला, फसाद, ये सब आपके उर्दू के शब्द हैं जिन पे नुक्ता लगी है फा। अब जो अंग्रेजी के फा हैं जैसे कफ, फेल, फाइट, फाइन तथा फादर, ठीक है, तो ये इन पे नुक्ता लगी है फा के नीचे।
तो नुक्ता हमेशा जा और पा में लगती है और अक्षरों में भी लगती है, लेकिन अधिकांश जो लगती है जा और फा में लगती है। थोड़ा सा उच्चारण इनमें बदल जाता है। तो आपका जो पेज नंबर चालीस में है, वो एक्सरसाइज है कि कहानी में जो नुक्ता आ रखे हैं जा वाले तो जो जो नुक्ता आ रखे हैं वो है जैसे चीज़, ताज़ा, ज़ोर, रोज़, तेज़ी, ठीक है? अब अपने मन से जो हमने पाँच नुक्ता लिखे हैं, जैसे बाज़ार, आवाज़, कागज़, ज़िंदगी, ताजगी, ठीक है? तो आप इस एक्सरसाइज इस अभ्यास कार्य को अपनी जो आपकी एनसीईआरटी की बुक है, आप उसमें उनको हल करिए।